नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रेरणा कौशिक और आप देख रहे हैं NBT international. दुनिया के कई देश बढ़ती जनसंख्या की वजह से काफी ज्यादा परेशान हैं। यूएन जैसे कई अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं बढ़ती जनसंख्या को लेकर कई देशों में अभियान तक चला रही है और साथ ही साथ ये देश भी अपने मुल्क में जन्म दर कम करने की कई जनहित योजनाएं चला रहे हैं। लेकिन कई देश ऐसे हैं जो अपने देश में इस बढ़ती जनसंख्या को और भी ज्यादा बढ़ाना चाहते हैं, तो कई देश कम करना चाहते हैं। तो ऐसे देशों में चीन और जापान का नंबर भी आता है। ऐसे में चीन और जापान की एक बात कॉमन है, दोनों देश लोगों से और बच्चे पैदा करने की अपील कर रहे हैं। लेकिन दोनों देशों में एक बड़ा अंतर ये है कि जापान कम जनसंख्या के चलते ऐसा कर रहा है, तो चीन सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला देश होते हुए भी ऐसा कर रहा है। तो आखिर सवाल यही उठता है कि चीन का ये सब करने के पीछे का क्या कुछ कारण हो सकता है। तो चलिए आपको इस वीडियो में सब कुछ डिटेल में बताते हैं। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट की एक खबर में बताया गया है कि चीन के सरकारी अधिकारी इन दिनों महिलाओं को फोन कर उनसे बच्चे पैदा करने की अपील कर रहे हैं। ये अधिकारी पहले उन महिलाओं की पहचान कर रहे हैं जिनकी उम्र 40 साल से कम की है। फिर ये उन्हें फोन करते हैं और किसी सूरत में अगर महिला के पास अपना पर्सनल नंबर नहीं है तो ये कर्मचारी महिला के पति के पास भी फोन करते हैं और परिवार बढ़ाने के बारे में बातचीत करते हैं। और ऐसे में इस रिपोर्ट के मुताबिक बताया गया है कि महिला सरकारी कर्मचारियों की इस तरह की फोन कॉल को लेकर बात कर रही हैं। कुछ महिलाओं को तो इस पर हंसी आ रही है तो कुछ को ये जरा भी गवारा नहीं गुजर रहा। इसके अलावा आपको बताते चले, रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि एक महिला के बयान का हवाला देते हुए बताया गया कि जब इस महिला के पास फोन आया तो दूसरी तरफ से कहा गया कि वो उनके उप जिला कार्यालय से बात कर रहे हैं और परिवार नियोजन के बारे में बात करना चाहते हैं। कर्मचारी ने महिला से उनके मासिक धर्म यानी कि मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में पूछा और फिर पूछा कि क्या वो प्रेग्नेंट हैं। जब महिला ने मना किया तो कर्मचारी ने उसे परिवार बढ़ाने की अपील की और साथ ही साथ ये भी कहा कि वो दोबारा फिर से ध्यान दिलाने के लिए फोन जरूर करेंगे। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट ने जब इस बारे में चीन के सरकारी अधिकारियों से बातचीत की तो पता चला कि वो सरकार की जन्म दर बढ़ाने वाली योजना पर काम कर रहे हैं। उनका काम है कि देश में इस तरह का अभियान चलाकर महिलाओं पुरुषों को ज्यादा से ज्यादा बच्चे पैदा करने की अपील करना। सिर्फ फोन कॉल से ही नहीं बल्कि जमीनी स्तर पर महिला पुरुष कर्मचारियों को महिलाओं से संपर्क करने के लिए तैनात किया गया है, जो कि एक एक घर जाकर महिलाओं से प्रेग्नेंट होने का आग्रह कर रहे हैं।
दरअसल चीन में 25 सितंबर 1980 से पूरे देश में एक बच्चा नीति को लागू किया गया था। इसमें लोगों के लिए सिर्फ एक बच्चा करने की सीमा लगा दी गई थी। लेकिन जब जनसंख्या में गिरावट और बुजुर्गों की परसेंटेज बढ़ने लगी, तब चीन ने साल 2015 में सिंगल चाइल्ड पॉलिसी को वहां से रिमूव कर दिया। साल 2021 में सरकार ने पति पत्नी को ज्यादा से ज्यादा 3 बच्चे पैदा करने की अनुमति दे दी। इसके लिए चीन ने लोगों से लोक लुभावन वादे तक किए, जैसे कि सब्सिडी भुगतान और आवास सब्सिडी तक उनको दी गई। ऐसे में महिलाओं से गर्भवती होने और मासिक धर्म के बारे में फोन पर बातचीत की जा रही है। महिलाएं ज्यादा बच्चा पैदा करने से इनकार कर रही हैं। तो आपको बता दें, चीन की इस रिपोर्ट के मुताबिक सरकारी अभियान के बावजूद महिलाओं को ये मिशन रास नहीं आ रहा। वो ज्यादा बच्चे पैदा करने के पक्ष में बिल्कुल नहीं नजर आ रही। महिलाओं का कहना है कि महंगाई के इस दौर में बच्चों का पालन पोषण करना, सामाजिक कल्याण प्रावधानों का अभाव, युवाओं का शादी ना करना, गर्भावस्था और प्रसव के दौरान नुकसान के जोखिम, करियर पर प्रभाव जैसी कई कारण शामिल हैं, जिसकी वजह से वो परिवार और ज्यादा नहीं बढ़ाना चाहते। फिलहाल सोशल मीडिया पर भी इस खबर के बारे में चारों तरफ चर्चाएं हो रही हैं, लेकिन इस खबर को देखने के बाद आपका क्या रिएक्शन है, आप भी हमें जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाकी वर्ल्ड से जुड़ी छोटी और बड़ी खबरें देखने के लिए ज़रूर सब्सक्राइब करें NBT international.